Hi everyone, this is the first video of the channel and आज हम जो टॉपिक पे बात करेंगे कि how do you find a good stocks for swing trade जिसके अंदर फाइव से टेन परसेंट में भी ट्वेंटी परसेंट तक का पोटेंशियल हो। आज हम लोग बिकॉज मार्केट्स में देर आर फाइव थाउजेंड stocks, तो आज हम आइडेंटिफाई करेंगे कौन से stocks एलिजिबल है जो कि हमें फाइव से लेकर ट्वेंटी परसेंट तक रिटर्न सकते हैं in the next three to six weeks. अब बात करते हैं, डायरेक्टली जंप करते हैं। सबसे पहले हम ओपन करेंगे यहाँ पे, ये एक वेबसाइट है जहाँ पे आपको डेफिनेटली सारे stocks मिल जाएंगे, उसके काफ़ी डिटेल्ड रिपोर्ट्स मिलती हैं। तो मैं फटाफट ओपन करता हूँ बिना टाइम वेस्ट किए स्टॉक स्क्रीनर। देखिए जैसे मैंने स्टॉक स्कैनर ओपन किया, यहाँ से वीडियो स्टार्ट हो रही है। यहाँ पे देखिए four thousand five hundred and twelve listing है, मतलब यहाँ पे B S E N S E के सारे stocks आ रहे हैं। अब यहाँ पे लेफ्ट साइड में देखिए, यहाँ पे फिल्टर है। सबसे पहले मैं रिपीट कर रहा हूँ, tickertape ओपन किया, tickertape डॉट इन, उसके बाद स्क्रीनर्स। यहाँ पे देखिए डिफरेंट तरह के फिल्टर्स हैं, स्टॉक यूनिवर्स है, आपको निफ्टी फिफ्टी के अंदर देखना है। तो अभी हम इसके अंदर स्कैनर्स रन करेंगे। यहाँ पे आपको लिस्ट ऑफ stocks दिख रही है। तो अब यहाँ पे लेजी लोडिंग और लो मोर, लोड मोर बटन दोनों हैं। अब बात करते हैं, यहाँ पे हम लोग लगाने जा रहे हैं, यहाँ पे सबसे पहला फिल्टर, हमें पीई रेशो नहीं चाहिए, मैं फिल्टर लगाऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले हम लगाएंगे यहाँ पे percentage away from fifty two week high. मुझे ऐसे stocks चाहिए, मैं फिर बोलता हूँ, जो कि अपने फिफ्टी टू वीक हाई से ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट, इनफैक्ट एटीन परसेंट दूर है। अब यही stocks क्यों मैंने लिए, मैं इसका पहला रीज़न देता हूँ। अगर कोई स्टॉक ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा करेक्ट हो जाए तो गाइस एक चीज़ याद रखना, उसके बाद वो बेरिश सेक्टर में चला जाता है, बेरिश जोन में चला जाता है, आई मीन, तो उसके बाद उसकी करेक्शन और ज़्यादा हो सकती है। तो मुझे ऐसे stocks चाहिए जिसके अंदर एक रिवर्सल हो, मीन्स वो स्टॉक नीचे गिर रहा था, गिरते गिरते ट्वेंटी परसेंट के आसपास आया और वहाँ से ही रिवर्सल हो गया। ऐसे stocks ढूंढ रहा हूँ। अब पहली कंडीशन थी percentage away from fifty two week high, इसमें आप जीरो से लेके एटीन या मैक्सिमम ट्वेंटी तक जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे जीरो से एटीन कर दिया, मीन्स मैंने डायरेक्टली ही रिवर्सल stocks को कैच करना है। उसके बाद अगला फिल्टर, मुझे ऐसे stocks लेने हैं जिसकी वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा नहीं है। तो मैंने बीटा लिया, तो मैंने यहाँ पे बीटा कर दिया ज़ीरो से लेके वन पॉइंट टू फाइव तक। अब इसमें वो stocks आने वाले हैं जिनकी मूवमेंट बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं है when it compares to market. अगर बीटा वन पॉइंट टू फाइव का मतलब क्या है, देखिए हमने ज़ीरो से वन पॉइंट टू फाइव लिया है। ऐसे stocks अगर मार्केट वन परसेंट मूव करेगी तो मेरा स्टॉक one point two five percent max ऊपर जाएगा।
और अगर वन परसेंट नीचे गिरेगी तो मैक्सिमम वन पॉइंट टू फाइव। तो मैं थोड़े से एग्रेसिव और कंजर्वेटिव को मिक्सअप कर रहा हूँ और एक हाइब्रिड अप्रोच ले रहा हूँ। बीटा का मतलब ये हो गया कि अगर स्टॉक वन परसेंट मूव करता हूँ, मार्केट भी वन परसेंट, तो बीटा वन। अगर मार्केट वन परसेंट ऊपर जाती है, हमारा स्टॉक टू परसेंट ऊपर जाता है, तो बीटा टू। बट सोचिए अगर हमने बीटा टू ले लिया और मार्केट फाइव सिक्स परसेंट गिर गई, तो मेरा स्टॉक अगर बीटा टू या उससे ज़्यादा हुआ तो ये टेन से फिफ्टीन परसेंट करेक्ट होगा, वो हमें नहीं चाहिए। इसलिए हमने ज़ीरो से one point two five mid aggressive range में हम लोग गए। अगला फिल्टर, अब मैं यहाँ पे एक फ़िल्टर लगाऊंगा जिसका नाम है ई पी एस। सो मैं एक अच्छा स्टॉक ढूंढ रहा हूँ, तो उसके लिए मैंने फाइव ईयर ई पी एस ग्रोथ लगा दिया, E P S earning per share. अब ई पी एस क्या बताता है, मैंने सिंपल मायने में बताता हूँ कि कंपनी ने पर शेयर पे कितना कमाया, that is what E P S is, कि जो कंपनी के पास शेयर्स हैं पर शेयर पे कंपनी की क्या अर्निंग थी, दैट इज ईपीएस। अब इसके अंदर हम लोग ईपीएस में लगाएंगे, हमें चाहिए ten plus, minimum ten percent growth तो हर बार चाहिए। अब बात करते हैं रिटर्न ऑन equity की, अगला पैरामीटर। यहाँ से रिटर्न ऑन equity एक बहुत बहुत चीज़ आपने सुनी होगी, तो यहाँ पे मैं बताता हूँ, एक बार डिफाइन करता हूँ रिटर्न ऑन equity को भी। यहाँ पे लगाया रिटर्न ऑन equity, ये देखिए हम लोग यहाँ पे लेंगे फिफ्टीन परसेंट, हमें कुछ अच्छे stocks चाहिए। रिटर्न ऑन equity क्या बताता है, सिंपल, कितनी एफिशिएंटली कंपनी प्रॉफिट बना रही है, नेट इनकम जो भी कंपनी है डिवाइडेड बाय द शेयर्स, तो उससे हमें आरओई पता चल जाता है, टोटल शेयर्स। अब मैं बात करता हूँ ध्यान से, तो अब मैंने कुछ चीज़ें लिखी भी हुई हैं, मैं एक बार डिफाइन कर देता हूँ। कंपनी की net income divided by share holders equity is आपका आरओई। हमें फिफ्टीन चाहिए, ऐसी कंपनी जिसने कंसिस्टेंटली पंद्रह परसेंट से ग्रोथ दी है। अब मेरे पास यहाँ पे फिल्टर्स लगा दिए मैंने, तो अगर यहाँ पे देखिए सिक्सटी एट stocks आए, स्टार्ट किया था फोर्टी फाइव हंड्रेड से। अब उनके लिए अगर आपको इसको और ज़्यादा एग्रेसिव करना है तो आप एक और फिल्टर लगा सकते हैं, उसका नाम होगा रेवेन्यू। हमें देखना है कि हिस्टोरिकल रेवेन्यू ग्रोथ भी हो, मतलब सेल्स भी इंक्रीज हो रही है। अगर मैं यहाँ पे लगाता हूँ टेन परसेंट, तो देयर आर फोर्टी एट कंपनीज जो इसके अंदर एलिजिबल है। तो आप इसको थोड़ा कम भी कर सकते हैं। तो अगर आपको हटाना है तो आप यहाँ से एक सेल को हटा सकते हैं, क्योंकि वी आर नॉट इन्वेस्टिंग, हमें एक trading stocks मिलने चाहिए। अब यहाँ से देखिए सिक्सटी एट stocks थे, मैं यहाँ पे जाता हूँ हाई, यहाँ पे देखिए एक स्टॉक आ रहा है। अब मुझे यहाँ पे चाहिए परसेंटेज अवे जो सबसे ज़्यादा क्या है। यहाँ पे देखिए जितने भी stocks हैं, अब मैं ध्यान से देखता हूँ, बीटा हाई मिड लो सारे हैं। तो अगर हम हाई पे जाते हैं तो ये मिलेगा, मिड पे जाते हैं ये। तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे ये करना है, हमने बीटा दोबारा से लेना है। बीटा हमने लिया ज़ीरो से लेके और वन पॉइंट टू फाइव।
68 stocks में से हम एक चीज़ करेंगे, ऊपर जाएंगे लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप। हमने किया लार्ज कैप, तो यहाँ पे ये सारे stocks आ चुके हैं। अगर यहाँ पे देखें अब, अब यहाँ पे एक फिल्टर है जो percentage away from 52 week high, तो एक स्टॉक आ रहा है पावर ग्रिड। यहाँ पे चार्ट्स देखिए, पावर ग्रिड के अंदर ऑलरेडी एक रिवर्सल दिख रहा है। ये देखिए पावर ग्रिड ऑलरेडी एक ऊपर जा रहा है, एक स्टॉक हमारा आइडेंटिफाई हो चुका है। अगले दिन ये स्टॉक अब पोटेंशियल रखता है यहाँ से तकरीबन 221 रुपीज़ जाने का, तो ये एक अच्छा स्टॉक होगा, तो इसको मिस नहीं करेंगे। सेकंड स्टॉक यहाँ पे ध्यान से देखना, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स, ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज़, ये सब। अब मुझे ऐसे स्टॉक चाहिए जिनमें ज़्यादा है पोटेंशियल। एक पावर ग्रिड था, बेल, अब बेल से ज़्यादा अब मैं एक बार मिड कैप में जाना चाहूँगा, तो यहाँ से मिड कैप के अंदर stocks देखते हैं। तो गाइस देखिए ये वो stocks हैं, अगर मैं परसेंटेज अवे 52 वीक हाई से करूँ तो यहाँ पे देखिए 16 पॉइंट ब्लू डार्ट आ रहा है, पी आई इंडस्ट्रीज़ आ रहा है। एक बार पी आई इंडस्ट्रीज़ भी देखते हैं क्योंकि इसका लास्ट वीक काफ़ी अच्छा मोमेंटम था। अब यहाँ देखिए लास्ट वीक काफ़ी अच्छा मोमेंटम है, यहाँ पे ऑलरेडी लेवल डिफाइंड थे। अगर यहाँ पे रिवर्सल आता है तो हम 3148 के बाद दोबारा ले सकते हैं। देखिए ये हमें हेल्प करेगा to find out the stocks जिसके अंदर अच्छी पोटेंशियल है। तो अब मैं परसेंटेज अवे जो मैंने लगाया था पहला फिल्टर वो था 18, इसको मैं 20% तक कर रहा हूँ। अब एक अच्छा स्टॉक और आ चुका है H D F C bank. Let's see H D F C bank. तो H D F C bank के अंदर देखें तो इसने एक ऑलरेडी एक रेंज में ट्रेड कर रहा है और हमें पता है कि या तो ये 1410 पे आएगा, नहीं तो यहाँ से रिवर्सल लेके ये 1540 तक जाएगा। देखिए इस फिल्टर को यूज़ करके आपको अच्छे रिवर्सल stocks ढूंढने। आउट ऑफ ऑल दीज, जैसे नेस्ले हो गया, ये, ये सारे अच्छे हैं। नेस्ले इंडिया तो शायद ब्रेकआउट भी दे रहा होगा। यहाँ पे देखिए, तो आपको अपने टेक्निकल्स को इन्हीं stocks के ऊपर लगाना। ये देखिए नेस्ले इंडिया तो ब्रेकआउट दे रहा है। तो गाइज ये आपको मेथड यूज़ करके अच्छे stocks मिल सकते हैं। Thank you everyone, this was the first video. I hope you like it. More will come. Thank you.